Hello friend, welcome to my channel. आज देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग के लिए बहुत ही खूबसूरत do rango ki design लेकर आई हूँ। इस डिज़ाइन से फ्रेंड्स आप baby cap, socks, woollen blouse, cardigan, jacket किसी भी प्रोजेक्ट पे मेंशन कर सकते हैं। इस डिज़ाइन को बहुत इजी डिज़ाइन है, टू के मल्टीपल ये डिज़ाइन बनती है। यहाँ पे मैंने दो कलर लिया हुआ है, येलो और ब्लू कलर। आप दो कलर कोई सा भी ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पे फंदे डाल लिए हैं फ्रेंड्स, दो के मल्टीपल से हमने यहाँ पे ट्वेंटी फंदे डाले हुए हैं टोटल। अब फर्स्ट रो से ये डिज़ाइन हमारी बननी शुरू हो जाएगी। तो चलिए इस डिज़ाइन को हम बनाते हैं और यहाँ पे हम सेकंड कलर जोड़ेंगे। सेकंड कलर ब्लू कलर को हम यहाँ पे लगाएंगे फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे पहले फंदे को ब्लू कलर से बुन लिया और यहाँ पे देखिए हम एक फंदे हमने बुने हैं फ्रेंड्स और एक फंदे हम ऐसे एज स्टिच उतार लेंगे। फिर एक फंदा हमने यहाँ पे बुना, एक फंदा हम उतार लेंगे। यानी हम जो सेकंड कलर लगाएंगे उस कलर से हमने फंदे को बुनना है और जिससे हमने फंदे को डाला था उस फंदे को हमने उतारना है। तो यहाँ पे देखिए एक फंदे हम बुन रहे हैं, एक फंदे हम स्लिप कर रहे हैं। बहुत खूबसूरत डिज़ाइन है और बहुत जल्दी बनने वाली ये डिज़ाइन है। छोटी छोटी बूटीज टाइप की ये डिज़ाइन बनती है फ्रेंड्स। ये देखिए, ये देखिए। तो फर्स्ट रो हम ऐसे ही कंप्लीट करते हैं, उसके बाद बैक साइड आते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम फ्रंट साइड से बुनकर कंप्लीट कर लिए हैं। अब पीछे की साइड आ गए हैं। तो पीछे की साइड से हमने क्या करना है, केयरफुली आप लोग देखिएगा। पीछे की साइड से हम ब्लू कलर के फंदे को सीधा बनाएंगे। देखिए सीधा बनाया और येलो वाले फंदे को हम एज स्टिच उतार लेंगे। फिर हम ब्लू कलर से बिनेंगे, फिर येलो को हम उतार रहे हैं। आगे पीछे की साइड से हम फंदे को सीधा सीधा बना रहे हैं। ये देखिए, बस आपने कुछ नहीं करना है। जैसे आपने आगे की साइड बुना है फ्रेंड्स, वैसे ही हम पीछे की साइड से भी बनाएंगे सीधा सीधा। आगे की साइड से एक फंदे हमने बुने हैं, एक फंदे उतारे हैं। सेम वही जो फंदा हमने उतारा है उसको हम पीछे की साइड से भी बनाएंगे। तो आप इस डिज़ाइन को मल्टी कलर में भी बना सकते हैं। जैसे आपके पास ऊन बच जाते हैं तो आप उस कलर से भी बना सकते हैं।
ये देखिए, अब हम आगे की साइड आ गए हैं। तो हमारी डिज़ाइन कुछ अभी समझ में नहीं आएगा थोड़ा बहुत आप लोग को, इसके ऊपर जब बनेगा तब। अब हमने क्या करना है फ्रेंड्स, देखिए हम यहाँ पे दो सिलाई की ये ब्लू कलर से नीटिंग करेंगे। आप फंदे डालने के बाद दो सिलाई की नीटिंग कर लें सीधे उल्टे की। तो अब हम सभी फंदे को यहाँ पे देखिए ब्लू कलर से बनाएंगे। ये देखिए, अब सभी फंदे को हम सीधा सीधा ब्लू कलर से बनाएंगे। एक सिलाई इस साइड से, एक सिलाई पीछे की साइड से, फिर हमारी डिज़ाइन बनना शुरू होगा। तो चलिए हम दो सिलाई बुन लेते हैं, पीछे की साइड से उल्टा उल्टा, आगे की साइड से सीधा सीधा। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे दो सिलाई आगे की साइड से बुना है, दो सिलाई पीछे की साइड से, यानी टोटल हमने यहाँ पे फोर रो कंप्लीट किया है। अब हम येलो कलर से एक फंदे बनाएंगे, ये देखिए, और ब्लू कलर का एक फंदा हम स्लिप करेंगे। यानी अब हम जैसे नीचे की साइड से बनाए थे वैसे ही हमने बनाना है, बस हमने यहाँ पे कलर चेंज किया है फ्रेंड्स। फिर देखिए ब्लू उतारेंगे, येलो से बुनेंगे, ऐसे ही हमने ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। बहुत प्यारी डिज़ाइन आएगी अभी बनने के बाद। देखिए एक रो तो पता नहीं चला फ्रेंड्स, लेकिन इसके ऊपर वाला डिज़ाइन हमारा खिल कर आएगा। देखिए ऐसे ही चलिए हम ये पूरी रो कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम ये आगे की साइड से पूरा बना लिए हैं, अब पीछे की साइड आ गए हैं। तो पीछे की साइड से हमने वही करना है, जो फंदे उतारे थे उनको उतारेंगे, जो बुना था उसको हम बुनेंगे। पीछे की साइड से भी हम फंदे को सीधा सीधा बना रहे हैं। ये देखिए, आप चाहे तो इसे मल्टी कलर में भी बना सकते हैं, दो कलर कोई सा भी ले सकते हैं, और इसे आप सिंगल कलर में चाहे तो सिंगल कलर में भी बना सकते हैं। सिंगल कलर में सिर्फ आपको वही करना होगा, एक ही कलर से आपने बुनना है और एक ही कलर का फंदा उतारना भी है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम आगे की साइड आ गए हैं। तो देखिए ये हमारी डिज़ाइन कुछ ऐसे बनकर आई है। अब हमने क्या करना है, इसके ऊपर हम पीले कलर से बनाएंगे। तो एक लाइन और आप लोग को बना के दिखाती हूँ मैं।
देखिए फ्रेंड्स, हमारी कुछ डिज़ाइन ये ऐसे बन के आई है। ये देखिए, एक चीज़ और फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे हमने चार लाइन की गैप की है तो ऐसे डिज़ाइन बन के आएगी। अदरवाइज़ सिर्फ आप दो लाइन की गैप करेंगे तो ये डिज़ाइन हमारी ऐसे बन के आएगी। तो यहाँ पे देखिए हमने दो लाइन गैप करने के बाद फिर से हमने ये ब्लू कलर से बना लिया है डिज़ाइन। और ऊपर फिर दो सलाई हम ब्लू कलर का बनाएंगे, फिर पीले वाले से ही हमारी डिज़ाइन शुरू होगी। तो वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.